नमस्कार दोस्तों, आप लोग को joharexam में स्वागत है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग Jharkhand Mahila Supervisor में आप लोग हिंदी पेपर टू का आज मैराथन क्लास करेंगे दोस्तों। जो आप लोग को हिंदी पेपर टू में आप लोग को कितना क्वेश्चन आना है दोस्तों, हंड्रेड क्वेश्चन आएगा इसमें। तो चलिए आज इसी का हम लोग मैराथन क्लास करते हैं दोस्तों, हिंदी पेपर टू का स्टार्ट करते हैं दोस्तों। I hope आप लोग को लेडीज सुपरवाइजर का तैयारी अच्छे से चल रहा होगा दोस्तों, और अपना प्रिपरेशन सही ढंग से करते रहिए दोस्तों, क्योंकि आप लोग का एग्जाम सही पर टाइम पर होने वाला है दोस्तों, इसीलिए आप लोग जोर शोर से तैयारी करते रहिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि बिथा शब्द का तत्सम रूप क्या होगा दोस्तों। तत्सम रूप लिखना है दोस्तों कि बिथा शब्द का तत्सम रूप लिखिए, तो मंथन होगा, व्यथा होगा, व्यर्थ होगा या बिना होगा। तो कौन सा होगा दोस्तों? तो बिथा का तत्सम रूप, तो ये आप लोग को कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा व्यथा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए तुलसीदास का निधन कब हुआ था? तो तुलसीदास का निधन कब हुआ था दोस्तों? सोलह सौ तेईस में, उन्नीस सौ छब्बीस में, सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी में, उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में। तो तुलसीदास जी का निधन कब हुआ था दोस्तों? तो इनका निधन हुआ था सोलह सौ तेईस ईस्वी में। आगे देखिए, देखिए बरवे रामायण के रचनाकार हैं दोस्तों, तो कौन है? वेद व्यास, रहीम दास, तुलसीदास, वाल्मीकि। तो कौन है दोस्तों? तो ये कौन है? तो ये है तुलसीदास जी है। देखिए विद्यापति है भाषा और गौरव, श्रेष्ठ गीतकार है, रसिका है या ये सभी है। तो विद्यापति जी कैसे थे? भाषा और स्वभाव के थे, भाषा और गौरव थे, श्रेष्ठ गीतकार थे, रसिका थे, तो ये तीनों थे दोस्तों। कौन? विद्यापति जी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कौन सा? Option number D. आगे देखिए, देखिए कबीरदास का लालन पालन किस जाति के दंपति द्वारा किया गया था? तो कौन सा दंपति के द्वारा कबीरदास का लालन पालन हुआ था दोस्तों? तो चमार, सुसाद, पारसी, जुल्हा। तो कौन किए थे दोस्तों इनका लालन पालन? तो किए थे ये आप लोग को। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी जुल्हा।
अष्ट छाप की स्थापना किसने की थी? वल्लभाचार्य ने, रामानंद ने, गोस्वामी विठलनाथ ने, निम्बार्काचार्य ने। तो कौन किए थे दोस्तों? तो अष्ट छाप की स्थापना किसने किए थे? तो ये किए थे गोस्वामी विठल नाथ ने। आगे देखिए, किस कांड को रामचरितमानस का हृदय कहा जाता है? तो किसको? लंका कांड को, अयोध्या कांड को, कृषि कंधा कांड को, सुंदर कांड को। तो किसे कहा जाता है दोस्तों कि किस कांड को रामचरितमानस का हृदय कहा जाता है? तो ये आप लोग कौन सा कांड है? तो ये है अयोध्या कांड को। आगे देखिए, शिवराज भूषण में कितने अलंकारों का निरूपण हुआ है? तो कितने अलंकारों का निरूपण हुआ है दोस्तों? 107, 111, 105 या 104 हुआ। तो कितने अलंकारों का निरूपण हुआ है दोस्तों? तो ये हुआ है आप लोग को 105। आगे देखिए, देखिए दिनकर जी किस वर्ष पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किए गए थे? तो कौन सा वर्ष में उनको पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किए गए थे दिनकर जी को? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। तो कौन से ईस्वी में उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था दोस्तों दिनकर जी को? तो ये आप लोगों को उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को। देखिए इन कारणों में कौन काव्य दिनकर की नहीं है? इस चारों में से कौन सी काव्य दिनकर जी का नहीं है दोस्तों? पंछी, रसवंती, रेणुका, धूप और धुआं। तो कौन सा नहीं है दोस्तों दिनकर जी का काव्य? तो ये कौन सा नहीं है? तो ये है आप लोगों को पक्षी, पंछी। देखिए नदी के द्वीप शीर्षक कविता किसकी है? तो सोमदत्त की, सुनीता जैन की, विनय की, अज्ञेय जी। तो किसके है दोस्तों? तो नदी की द्वीप शीर्षक कविता किसकी है? तो ये है आप लोग को अज्ञेय जी का है। देखिए अज्ञेय जी का संपादक में किस नाम से कविता संग्रह निकली है? तो अज्ञेय जी के द्वारा जो संपादक किए थे तो वो कविता किस कौन सी है दोस्तों? प्रयोगवाद है, तार सप्तक है, नई कविता है या इनमें से कोई नहीं है। तो कौन सा होगा दोस्तों इसका राइट आंसर बारह नंबर क्वेश्चन का? तो तार सप्तक हो कि अज्ञेय जी के द्वारा संपादक में तार सप्तक का कविता का संग्रह निकली थी दोस्तों। आगे देखिए, देखिए नागार्जुन द्वारा मैथिली भाषा में रचित उपन्यास का नाम बताइए। तो कौन सा नाम है दोस्तों? पारो, पत्रहीन, नग्न गांध, चिंता या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि नागार्जुन द्वारा मैथिली भाषा में रचित उपन्यास का नाम क्या है? तो है उस, उस उपन्यास का नाम क्या है? तो इसका है पारो है। देखिए निम्नलिखित में से मैथिली भाषा में कौन सी कविता नागार्जुन लिखी है दोस्तों? तो कौन सा है? पत्रहीन, नग्न गाछ, चिंता, ए और बी दोनों। तो कौन है दोस्तों? तो इसमें देखिए तो ए और बी दोनों हो जाएगा, पत्रहीन, नग्न गाछ और चिंता। देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है दोस्तों। देखिए इनमें से कौन सा काव्य कृति सर्वेश दयाल सक्सेना की नहीं है? तो कौन सा कृति नहीं है दोस्तों सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की? माया दर्पण, माया दर्पण है, गर्म हवाएं, बांस का फूल, फूल और एक सोनी नाव। तो कौन सा है दोस्तों सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कौन सी काव्य कृति इनमें से चारों में कौन सा नहीं है? तो ये है आप लोग को माया दर्पण, जबकि गर्म हवाएं, बांस का फूल, एक सोनी नाव, ये तीनों हैं दोस्तों। देखिए नागार्जुन की दृष्टि किसके सम्मान है? या यमदूत जनता के लिए, दुश्मन, दोस्त, बंधु या मित्र? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा आप लोग को बंधु हो जाएगा, बंधु के लिए। देखिए राग दरबारी उपन्यास के आधार पर शिव पागलगंज कितने थाने थे? तो कितने थाने थे दोस्तों शिव पागलगंज में? तो एक, दो, तीन, चार। तो कितने थाने थे उसमें? तो ये थे थाने एक थे। देखिए अंग्रेज भारत को क्या कहते थे? तो अंग्रेज क्या कहते थे? अनपढ़, काला, काफिर या इंडिया। तो क्या कहते थे दोस्तों? तो क्या कहते थे? तो कला कहते थे। क्या कहते थे अंग्रेज लोग? कला। देखिए धुर स्वामिनी नाटक की आधार कृति है दोस्तों, क्या है? चंद्रगुप्त है, देवी चंद्रगुप्त है, प्रायश्चित है या कोणार्क है। तो क्या है दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आप लोग को देवी चंद्रगुप्त है। आगे देखिए, देखिए, किन्नी किस, किसे घर की बातें बता रही थी कि अशोक ने कर लिया? तो अशोक क्या ने कर लिया? तो सुरेखा को, सरोजा को, नीता को या दीक्षा को? तो किसको बता रही थी दोस्तों? तो ये बता रही थी सरोजा को। देखिए, जागरण का संदेश है भारतेंदु के किस नाटक में है? तो किस नाटक में है दोस्तों? विलस्य विषम्बो मोद धम में, भारत दुर्दशा में, अंधे नगरी में या सभी में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ए भी होगा, बी भी होगा और सी भी हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर तीनों हो जाएगा दोस्तों। चंद्रगुप्त शक शिविर में ध्रुव स्वामिनी के साथ जाता था, वह साहसा परिचय किस नाम से होता था? तो चंद्रमणि, कोमा, चंद्र, चंद्रमुखी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को चंद्र हो जाएगा। देखिए, पुरुष एक दिन किसके यहाँ जाने की बात कहता है? तो पुरुष एक दिन किसके यहाँ जाने की बात कहता है? जुनेजा के, मनोज के, इंद्रजीत के, जगमोहन के। तो किसके घर जाने के बाद कहता है दोस्तों एक पुरुष एक दिन में यहाँ? तो ये कहता है दोस्तों आप लोग को जुनेजा। देखिए, भाड़ में जा किंतु आज तक दुखी दुख की भट्टी में जनता है तो जनता है तो रही, यह किसका कथन है दोस्तों? तो शराबी का परिचित रामजी का, तलु जमादार का, शराबी का, ठाकुर सरदार सिंह का। तो ये कथन किसका है दोस्तों? तो ये कथन आप लोग को शराबी का है। देखिए, धूमिल की कविता किस कारण अलग से पहचानी जाती है? तो किस कारण से अलग से पहचानी जाती है? लोक भाषा, संगीतात्मक भाषा, मुहावरेदार भाषा, बोलचाल की भाषा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों कि धूमिल की कविता किस कारण से अलग से पहचानी जाती है? तो ये पहचानी जाती है मुहावरेदार भाषा के कारण। देखिए, धूमिल का मूल नाम क्या है? तो धूमिल का मूल नाम क्या है दोस्तों? सुदामा पांडे, गया पांडे, कृष्णानंद पांडे, सुरेश पांडे। तो धूमिल का मूल नाम क्या है दोस्तों? तो धूमिल का मूल नाम क्या है? तो सुदा, सुदामा पांडे है।
देखिए राय साहब अमरपाल सिंह किसके प्रेमी थे? तो किसके प्रेमी थे ये जो राय साहब अमरपाल? तो साहित्य और संगीत के, संगीत के, भंग के या साहित्य के, तो किसके प्रेमी थे दोस्तों? तो ये राय साहब अमरपाल सिंह किसके प्रेमी थे? तो ये थे आप लोग को संगीत और संगीत के प्रेमी थे। आगे देखिए, देखिए उपन्यास मेला आंचल में बिहार के किस जिले की बात की गई है दोस्तों? तो बिहार के किस जिले की बात की गई है मेला आंचल जो है उपन्यास में? तो जहानाबाद में का, पटना का या पूर्णिया का या कटिहार का, तो किसका का जिक्र हुआ है दोस्तों? तो ये हुआ है पूर्णिया का जिक्र हुआ है मेला आंचल उपन्यास में। देखिए पंडित राधेलाल की किसी भी मुकदमे से क्या बन सकते थे? तो सलाहकार, मुक्त सलाहकार, चश्मीद गवाह या गवाह, तो क्या बन सकते थे दोस्तों? तो ये पंडित राधेलाल किसकी किसी भी मुकदमे से क्या बन सकते थे? तो ये बन सकते थे चश्मीद, चश्मीद गवाह बन सकते थे। देखिए उपन्यास गोदान का मुख्य पात्र कौन है दोस्तों? राय साहब है, गोबर है, होरीराम है, मेहता है। तो कौन है दोस्तों उपन्यास गोदान का मुख्य पात्र कौन है? तो ये है आप लोग को होरीराम है। देखिए मेरीगंज गांव में पढ़े लिखों की संख्या कितनी थी? तो कितनी थी? पाँच, दस, बीस, पच्चीस। तो कितनी थी दोस्तों मेरी गा, गा, गंज गांव में पढ़े लिखों लोगों की संख्या? तो वहाँ पर थी पच्चीस थी। देखिए वह वह मेरा अनु अनु कहता है कि वह वही मैं नहीं हूँ, इस पंक्ति में किसने होने का भाव व्यक्त किया? तो कौन क्या होने का भाव किया है दोस्तों? सर्वशक्तिमान परमात्मा का, किन्नरों और गंधर्वों का, राजकुमारों का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ये हो जाएगा आप लोग को सर्वशक्तिमान परमात्मा का। अब देखिए जीसस सेड आठ एम The light of the world that followeth at me shall not walk in darkness but shall have life, यह किसकी आवाज़ थी दोस्तों? तो मिस वुड की, एलमांड की, डॉक्टर वर्मा की या इनमें से कोई नहीं। तो ये आवाज़ किसकी थी दोस्तों? तो ये आवाज़ किसकी थी दोस्तों? तो ये आवाज़ आप लोग को थी एलमांड की थी। देखिए, सिर्फ रुपये से ही आदमी अमीर नहीं होता, किसने कहा? तो ये किसने कहा था? गजाधर बाबू की पत्नी ने गजाधर बाबू से, गजाधर बाबू ने अमर से, गजाधर बाबू की पत्नी ने नरेंद्र से या गजाधर बाबू। ये कथन किसका है दोस्तों? कि सिर्फ रुपये से ही आदमी नहीं, आदमी अमीर नहीं होता, ये कथन किसका है? तो ये कथन किसका है दोस्तों? तो ये है आप गजाधर बाबू की। देखिए, अजय भूख नहीं तो ऐसे कार्यों का फल क्या होगा, यह कथन किसका है? तो ये कथन किसका है दोस्तों? तो ये शुक्ला जी का, ज्वाला का, श्रीमती शुक्ला का या कहानीकार का। तो ये कथन किसका है दोस्तों? तो ये कथन है आप लोग को शुक्ला जी का है। देखिए, शराब ना पीने की सौगंध किसने लेनी पड़ी थी दोस्तों? कौन बोला था दोस्तों कि शराब ना पीने की पीने की सौगंध किसने लेनी पड़ी थी? तो शराबी ने ये कहा था दोस्तों। देखिए, पानी के उबात देने से उसकी खराबी जाती रहती है, यह बात किसे मालूम नहीं थी? तो किसे मालूम नहीं थी दोस्तों? ठाकुर का, कुआँ का, गंगी और जोग का या ठाकुर और माता दीन का। तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आप लोग को ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गंगी और जोग का। देखिए, परिंदे संग्रह में संकलित कहानियाँ यूँ कहानियों की संख्या कितनी है? तो कितनी है? सात, आठ, चार, पाँच। तो परिंदे संग्रह में जो संकलित कहानियाँ उन उसमें कितना संख्या है दोस्तों? कितनी संख्या है? तो ये आप लोग को कितना है कहानियों की संख्या? तो ये सात है। आगे देखिए, देखिए, दिल्ली में एक मौत किनकी एक कहानी है? तो दिल्ली में एक मौत यह कहानी किस किनकी है दोस्तों? उपेंद्र नाथ अशक का, कमलेश्वर का, सितारे हिंद का, मुंशी प्रेमचंद का। तो ये किसकी कहानी है दोस्तों? दिल्ली में एक मौत, तो ये कहानी किसकी है दोस्तों? तो ये है आप लोग को कमलेश्वर की कहानी है। देखिए, गजाधर बाबू कितने साल की नौकरी के बाद रिटायर होकर घर जा रहे थे? तो किस, कितने साल बाद दोस्तों? तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल या पैंतालीस साल। तो कितने साल में रिटायर होके गजाधर बाबू जा रहे थे दोस्तों घर? तो ये जा रहे थे आप लोग को पैंतीस साल में। आगे देखिए, देखिए कुछ लोग ही लोगों के जेब से पैसे खींचने के लिए कुछ बहाना चाहिए, कथन किसका है दोस्तों? तो मिसपाल का, यशपाल का, शुक्ला का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये कथन किसका है? तो ये कथन है आप लोग को शुक्ला जी का है। देखिए, पिंकी क्या है? तो घोड़ा है, बकरी है, आदमी है और कुत्ता है या कुत्ता है। तो क्या है दोस्तों? पिंकी क्या है? तो ये पिंकी आप लोग को क्या है? आदमी है। देखिए, पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है? तो पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है? मुल्ला दाऊद का, जगनिक का, चंदो चंदरवदाई का या इनमें से कोई नहीं। तो पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है दोस्तों? तो ये है पृथ्वीराज आप लोग को चंदरदाई की रचना है दोस्तों। आगे देखिए, देखिए कवित रचनाकार के लेखक कौन है दोस्तों? नरोत्तम दास, केशव दास, बल्लभ बल्लभ मिश्र या सेनापति। तो कवि कवित रचनाकार के लेखक कौन है दोस्तों? तो ये है आप लोग को कौन है? तो ये है सेनापति है। देखिए, गोस्वामी विट्ठल नाथ द्वारा अष्ट छाप की स्थापना वर्ष है दोस्तों। स्थापना वर्ष कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ छियासठ में। तो उनका जो अष्ट छाप की स्थापना कब हुआ था दोस्तों? तो ये कौन सा ईयर है? तो ये आप लोग का था दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ ईयर में हुआ था।
देखिए महाकवि सूरदास का जन्म स्थान है दोस्तों। तो महाकवि सूरदास का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? मगहर में, सीही में, मथुरा में, वृंदावन में। तो महाकवि सूरदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था दोस्तों मथुरा में जन्म हुआ था। देखिए वीर हवा रिस रीति काव्य धारा के किस कवि की कृति है दोस्तों? तो किस कवि की कृति है दोस्तों? दविज देज, आलम, बोधा ठाकुर। तो किसकी रचना है दोस्तों? तो ये है आप लोग को बोधा की रचना है। देखिए सहसया के दोहरे जो नावक के तीर किसके दोहे के लिए कहा गया है दोस्तों? तुलसी के लिए, बिहारी, कबीर या रहीम के लिए? तो किसके लिए कहा गया है दोस्तों ये दोहे? तो ये क्या कहा गया है दोस्तों आप लोग को बिहारी के लिए। देखिए शिवा बावनी के रचनाकार कौन है? तो कौन है दोस्तों? सेनापति भूषण है, नरपति नल्ला धनानंद है। तो कौन है दोस्तों शिवा बावनी के रचनाकार? तो ये है दोस्तों भूषण है। देखिए पथिक किसका काव्य संग्रह है दोस्तों? तो पथिक किसका काव्य संग्रह है दोस्तों? विद्या निवास मिश्र का, मैथिली शरण गुप्त का, जगदीश चतुर्वेदी, राम नरेश त्रिपाठी। तो पथिक किसका काव्य संग्रह है दोस्तों? तो ये है आप लोग को राम नरेश त्रिपाठी की रचना है दोस्तों, काव्य संग्रह है। देखिए एक और द्रोणाचार्य किसकी नाट्य कृति है? तो ये किसकी नाट्य कृति है? शंकर शेष का, भस्म साहनी, लक्ष्मी नारायण लाल या सुरेंद्र वर्मा। तो ये नाट्य कृति किसकी है दोस्तों? एक और द्रोणाचार्य। तो ये है आप लोग को शंकर शेष का। देखिए चंद्रावली नाटिका के रचयिता है दोस्तों कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, हरि कृष्ण भारती, धर्मवीर भारती, जयशंकर प्रसाद। तो कौन है दोस्तों चंद्रावली नाटिका के रचयिता? तो ये है कौन? तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। आगे देखिए, देखिए चतुरी चमार उपन्यास है दोस्तों, ये कौन किसके हैं उपन्यास दोस्तों? जयशंकर प्रसाद, जैनेन्द्र निराला, प्रेमचंद जी का। तो किसका है दोस्तों चतुरी चमार उपन्यास? तो ये है किनके द्वारा लिखी गई है ये उपन्यास? तो ये है आप लोग को निराला जी के ये उपन्यास है। गुड़िया भीतर गुड़िया किस विधा की रचना है? तो किस विधा की रचना है? जीवनी है, कहानी है, आत्मकथा या उपन्यास है? तो कौन सी रचना है दोस्तों ये गुड़िया भीतर गुड़िया? तो ये है आप लोग को आत्मकथा है दोस्तों। देखिए सूरदास के अनुसार सज्जा सच्चा राजधर्म क्या है? तो सच्चा राजधर्म क्या है दोस्तों? तो सूरदास के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? अनीति दूर करना, राज्य प्राप्त करना, प्रजा का हित करना, प्रजा से कर लेना। तो सूरदास के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? तो ये है आप लोगों को प्रजा का हित करना। आगे देखिए, देखिए रामचरितमानस किसकी कृति है दोस्तों? तो कबीरदास की, सूरदास की, नाभादास की। तो ये कृति किसकी है दोस्तों? तो ये आप लोगों को तुलसीदास जी की कृति है दोस्तों ये। आगे देखिए बिहारी की रचना का क्या नाम है? बिहारी की रचना का क्या नाम है दोस्तों? इसमें देखिए बिहारी सतसई, बिहारी चट जई या बिहारी सही या बिहारी नौ नाई। तो बिहारी की रचना का क्या नाम है? तो ये बिहारी सतसई। आगे देखिए, देखिए धूप धूप हरी में कौन सा अलंकार है? तो इसमें कौन सा अलंकार है दोस्तों? भ्रांतिमान, अनुप्रास, उपमा या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सा अलंकार है? देखिए धूप हरी में, तो इसमें है कौन सा अलंकार है? इसमें है आप लोग को अनुप्रास अलंकार है। देखिए निम्नलिखित में कौन सी रचना रसखान की नहीं है? तो कौन सी नहीं है दोस्तों? सुजान, रसखान, रसखान सातक, प्रेम पच्चीसी, प्रेम वाटिका। तो कौन सी रचना रसखान की नहीं है दोस्तों? तो ये है आप लोग को प्रेम पच्चीस है, जबकि सुजान, रसखान, रसखान शतक और प्रेम वाटिका ये रसखान जी की रचना है दोस्तों। अब देखिए विद्यापति के बाल शाखा थे तो कौन थे? राजा कीर्ति सिंह, राजा शिव सिंह, राजा मृत्युंजय सिंह या दरभंगा नरेश कमलेश्वर सिंह। तो विद्यापति जी के बाल सखा कौन थे? तो ये थे आप लोग को राजा शिव सिंह थे।
देखिए कबीर की वाणी को डिक्टेटर किसने कहा? तो पंत ने, डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने, तो कौन कहे थे दोस्तों? तो ये कहे थे आप लोग को। देखिए ऑप्शन नंबर सी में अब क्या है और डी में आचार्य शुक्ल ने और हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो कौन कहे थे? तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए वल्लभाचार्य ने सूरदास को किस मत की शिक्षा दी थी? तो किस मत की शिक्षा दी, दी थी? द्वैतवादी मार्ग का, अद्वैत मार्ग का, पुष्टि मार्ग का, सखी भक्ति मार्ग का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये, ये हो जाएगा आप लोग को पुष्टि मार्ग की। देखिए रामचरितमानस में कुल कितने खंड है? तो रामचरितमानस में कुल कितने खंड है दोस्तों? तो इसमें सात है, पाँच है, चार है या आठ खंड है। तो इसमें कुल कितने खंड है? तो सात खंड है। देखिए भूषण की मौलिकता क्या है? तो भूषण की मौलिकता क्या है? रीतिकालीन अलंकारिक कवि के रूप में, रीतिकाल के श्रृंगारिक कवि के रूप में, रीतिकालीन श्रृंगारिक कवि के रूप में, या इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा दोस्तों, भूषण की मौलिकता क्या है? तो ये है आप लोग को दोस्तों रीतिकाल के श्रृंगारिक कवि के रूप में। अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना कौन सी है दोस्तों? तो कौन सी? ढोला मारू, रा दूल्हा, भारतीश्वर, बाहुबली रास, खुमान रासो, जयमंत्र, जस चंद्रिका। तो क्या होगा दोस्तों, अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना कौन सी है? तो ये है आप लोग को भरतीश्वर बाहुबली रास है। आगे देखिए, लोग किसके नाम पर दिखावा करते हैं? तो जाति के, संप्रदाय के, धर्म के या समाज के। तो किसके नाम पर दिखावा करते हैं? तो ये कहते हैं दोस्तों आप लोग को धर्म के नाम पर दिखावा करते हैं। आगे देखिए, आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक कौन है दोस्तों? तो आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु, प्रेमचंद्र या जयशंकर प्रसाद। तो आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक कौन है? तो ये है आप लोग को भारतेंदु जी हैं। आगे देखिए, देखिए भारतेंदु युग का प्रधान यह सर्वाधिक प्रचलित काव्य रूप था दोस्तों। कौन सा काव्य था? तो मुक्त काव्य, चंपू काव्य, प्रबंध काव्य, खंड काव्य। तो कौन सा काव्य था दोस्तों जो सर्वाधिक प्रचलित के रूप में था ये भारतेंदु जी के युग में? तो ये आप लोगों को कौन सा काव्य था? तो ये था आप लोग को मुक्त काव्य।
देखिए, मैथिली शरण गुप्त ने कितने खंडों काव्य की रचना की है? तो मैथिली शरण गुप्त ने कितने खंड काव्यों की रचना की है? पंद्रह, बीस, सोलह, सत्रह या उन्नीस। तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा कितने खंड काव्यों की रचना की गई है? तो की गई है इनके द्वारा उन्नीस खंडों काव्य की रचना। देखिए, गुप्ता जी को किस सम्मान से अलंकृत किया गया है? तो गुप्ता जी को किस सम्मान से अलंकृत किया गया है? राष्ट्र कवि, विश्व कवि, देश कवि, तो या इनमें से कोई नहीं। तो गुप्ता जी को किस सम्मान से अलंकृत किया गया है? तो उनको किया गया है दोस्तों राष्ट्र कवि से अलंकृत किया गया है। देखिए, निराला जी समाज में प्रचलित ढोंग का बड़ा चुभता है दृश्य कहा गया है। सिंधु के किनारे, सरयू के किनारे, गोमती के किनारे या गंगा के किनारे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये गोमती के किनारे हो जाएगा। देखिए, संध्या सुंदरी कविता किन की है? तो संध्या सुंदरी कविता किन की है दोस्तों? प्रसाद की, निराला की, दिनकर की या पंत जी का? तो संध्या सुंदरी कविता किन की है दोस्तों? तो ये है आप लोगों को कविता है पंत जी की। किसका है दोस्तों? ये पंत जी का नहीं है दोस्तों, सॉरी, इसमें निराला जी की ये कविता है दोस्तों, संध्या सुंदरी। देखिए, पंत द्वारा रचित महाकाव्य है दोस्तों। तो पंत पंत जी के द्वारा रचित महाकाव्य कौन सा है दोस्तों? इस चारों में से स्वर्ण किरण, खादी के फूल, फूल, रश्मि बंध, लोक या लोकायतन। तो क्या हो जाएगा दोस्तों? पंत पंत द्वारा रचित महाकाव्य कौन सा है? तो ये है आप लोग को दोस्तों ऑप्शन नंबर डी लोकायतन हो जाएगा। देखिए, पंत जी को कविता करने की प्रेरणा कहाँ से मिली है? तो पंत जी को कविता करने या पढ़ने की प्रेरणा होगा दोस्तों, करने की नहीं। तो यहाँ क्या हो जाएगा? पंत जी को कविता पढ़ने की प्रेरणा कहाँ से मिली? तो प्राकृतिक सौंदर्य से, देश प्रेम से, प्रकृति से या इनमें से कोई नहीं। तो उनको प्रेरणा कहाँ से मिली दोस्तों पंत जी को? तो पंत जी को मिली प्राकृतिक से।
देखिए महादेवी वर्मा ने नहीं, देखिए महादेवी वर्मा जी के प्रथम महाकाव्य संग्रह क्या नाम है? निहार, संध्या गीत, निर्जा, रश्मि। तो क्या नाम है दोस्तों? महादेवी वर्मा जी के प्रथम जो काव्य संग्रह है दोस्तों कौन सा है? तो ये आप लोगों को कौन सा है? तो निहार है। इसको याद रखिएगा दोस्तों क्योंकि इम्पोर्टेंट है दोस्तों। प्रथम काव्य संग्रह पूछा जाता है और अंतिम पूछा जाता है, तो इसीलिए आप लोग जरूर याद रखिएगा प्रथम कौन सा है? निहार है। देखिए अपनी वेदना को मधुमय पीड़ा किसने कहा? तो किसने कहा दोस्तों? अपनी जो वेदना को मधुमय पीड़ा किसने कहा? तो पंत जी, महादेवी ने, निराला ने या प्रसाद जी ने? तो किसने कहा दोस्तों? तो ये कहा आप लोग को महादेवी ने कहा। देखिए दार्शनिक दृष्टि से प्रसाद थे, क्या थे? जैन थे, बौद्ध थे, वैष्णव या शिव थे? तो क्या थे दोस्तों दार्शनिक दृष्टि से प्रसाद जी? तो ये थे आप लोग को शिव थे। देखिए पांडे बेचन शर्मा उग्र की व्यंग कविता में क्या मिलती है? तो क्या मिलती है दोस्तों? निर्भीकता और ताजगी, उत्तेजना, उल्लास या समय सा, सा, सम सामयिकता मिलता है। तो क्या मिलता है दोस्तों? पांडे बेचन शर्मा उग्र, उग्र की व्यंग कविता में क्या मिलती है? तो इसमें मिलती है दोस्तों आप लोग को उल्लास मिलती है। क्या मिलती है? उल्लास। देखिए दिनकर की मनुज का श्रेय कविता किस रचना से उद्वत है? नहीं, उद्धत है, उद्वत उद्धत हो जाएगा दोस्तों, इसमें उद्वत नहीं है। देखिए दिनकर जी की जो भी मनुज का श्रेय कविता किस रचना से उद उद उद्धत है दोस्तों? तो कुरुक्षेत्र से, रश्मि रथी से, हुकार से, हिमालय से। तो कहाँ से दोस्तों ये रचना? तो ये है आप लोग को दोस्तों कुरुक्षेत्र से। परशुराम की प्रतीक्षा काव्य की रचना कब हुई थी? तो कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में, उन्नीस सौ चौंसठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में। तो कब हुई थी दोस्तों? ये हुई थी आप लोग को दोस्तों उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। कब हुआ था दोस्तों परशुराम की प्रतीक्षा काव्य की रचना? तो ये हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। आगे देखिए, देखिए अज्ञेय कि किस वाद के प्रेरणा प्रणेता थे? तो प्रयोगवाद के, नकेनवाद के, छायावाद के या प्रगतिवाद के? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को दोस्तों, ये हो जाएगा प्रयोगवाद के थे अज्ञेय जी। आगे देखिए, देखिए अज्ञेय जी कब आकाशवाणी में कार्यरत थे? तो कब थे दोस्तों? ये 1943 से 45, 44 से 46 या 40 से 42 या 1944 से 46। तो अज्ञेय जी कब आकाशवाणी में कार्यरत थे? तो ये थे आप लोग को दोस्तों 1940 से 1942 तक। देखिए नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या है? तो नागार्जुन जी का वास्तविक नाम क्या है दोस्तों? बोधनाथ मिश्र, बुध बुध नाथ मिश्र या बोधनाथ मिश्र या बैज, ये देखिए वैद्यनाथ मिश्र। तो नागार्जुन जी का वास्तविक नाम क्या है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर इसमें देखिए डी हो जाएगा, वैद्यनाथ मिश्र हो जाएगा। इसी नाम से उनको जाना जाता था वास्तविक में नाम से। देखिए कौन प्रगतिवादी कवि बाबा नाम से प्रसिद्ध है दोस्तों? तो कौन? नागार्जुन, वासुदेव, सत्यदेव, राजहंस या केसरी कुमार। तो कौन है दोस्तों जो प्रगतिवाद कवि बाबा नाम से प्रसिद्ध है? ये है दोस्तों आप लोग को नागार्जुन जी है। आगे देखिए, देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जीवन काल था दोस्तों। तो जीवन काल उनका क्या था दोस्तों? तो ये था आप लोग को यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर ए में हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस, उनका उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी के बीच में उनकी सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जीवन काल था दोस्तों, इसी के बीच में। आगे देखिए, देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का पहला कविता संग्रह कौन सी थी? को कुआनो नदी, काठ की घंटियाँ, बांस का फूल या खूंटियों पर टंगे लोग। तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का पहला कविता संग्रह कौन सा है दोस्तों? तो इनकी है पहला काठ की घंटियाँ। आगे देखिए, धूमिल की काव्य शिल्प में एक जबरदस्त क्या है? तो क्या है? गर्माहट है, आक्रोश है, घृणा है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को गर्माहट।
देखिए धूमिल की शैक्षणिक योग्यता क्या थी? तो क्या थी? हाई स्कूल, इंटरमीडिएट या स्नातक या स्नातक कोर। तो धूमिल जी की शैक्षणिक योग्यता क्या था, क्या थी दोस्तों? तो इनकी शैक्षणिक योग्यता थी हाई स्कूल। देखिए होरी की गाय का जहर किसने दिया था? तो शोभा ने, भोला ने, दाता दीन ने या हीरा ने? तो होरी की गाय का जहर किसने दिया था? तो ये दिया था दोस्तों हीरा ने दिया था दोस्तों जहर। देखिए भयंकर बीमारी के कारण कौन कुआँ में दवा डालना चाहता था? तो कौन कुआँ में डा-, दवा डालना चाहता था तो लरसिंह दास ने, डॉक्टर प्रशांत ने, रामदास ने या बालदेव ने। तो किसने कौन डालना दवा डालना खोज रहा था दोस्तों? तो ये खोज रहा था दोस्तों आप लोगों को रामदास। देखिए शिवपाल गंज में रंगनाथ के कौन रहते थे? तो ताऊ रहते थे, मामा रहते थे, पिता रहते थे या चाचा रहते थे। तो, तो शिवपालगंज में रंगनाथ के कौन रहते थे? तो ये रहते थे दोस्तों तो मामा रहते थे। आगे देखिए, देखिए मैं देखिए इसमें मुंशी प्रेमचंद ने किस पत्रिका की स्थापना की? तो मुंशी प्रेमचंद जी ने किस पत्रिका की स्थापना की? बिजली, हंस, अमृत बाजार या गोदान। तो मुंशी प्रेमचंद ने किस पत्रिका की स्थापना की? तो ये पत्रिका है आप लोग को हंस है। आगे देखिए, मेरीगंज गांव में मुख्य फसल की पैदावार इनमें से कौन नहीं है? तो कौन है? धान, पाट, खेसारी, खेसारी या जौ। तो मेरीगंज गांव में मुख्य फसल की पैदावार इनमें से कौन सा नहीं है? तो ये आप लोग को जौ है। आगे देखिए, देखिए राग दरबारी उपन्यास में बच्चों का अड्डा कहाँ बन, बनता चला गया? तो कहाँ चला गया? गांव में, कॉलेज में, विद्यालय में या मैदान में? तो जो राग दर, राग दरबारी उपन्यास में बच्चों का अड्डा कहाँ बनता चला गया था? तो ये चला गया था दोस्तों कॉलेज में। कहाँ बनते गया था? कॉलेज में। आगे देखिए, देखिए डॉक्टरों के द्वारा रोग से लड़ने वाले उपाय टीका लगाना इत्यादि इत्यादि होगा दोस्तों। लोग किस डर से मना कर रहे थे? तो किस डर से मना कर रहे थे दोस्तों? शीतलता से, जटिलता से, मोह से या रोग से। तो किसे, किसके डर से मना कर रहे थे? तो ये कर रहे थे दोस्तों शीतलता से। देखिए यौन तेरी चंचल छाया शीर्षक नेपथ्य गीत धुर स्वामिनी नाटक को किस अंग में है दोस्तों? तो प्रथम में, द्वितीय में, तृतीय में या इनमें से कोई नहीं। तो किस नाटक के अंक में है दोस्तों? तो ये है आप लोग को द्वितीय अंक में है। देखिए पुरुष एक स्त्री से किसके घर जाने की बात कहता है? तो किसके घर जाने की बात कहता है? जुनेजा, मुकेश के घर या मनोज के घर या सिंघानिया के घर। तो किसके घर जाने की बात कहता है दोस्तों? तो ये कहता है दोस्तों ये आप लोग को, तो इसका right answer option number D Singhania के घर हो जाएगा। देखिए भारत दुर्दशा नाटक के आधार पर भारत दुदेव किस फौजदार को भेजने को कहता है? तो सत्यानाश को, क्रोध को, भय, अंधकार को या आलस्य को। तो किसको कहता है दोस्तों? तो ये कहता है आप लोग को ये सत्यानाश को। देखिए खिगल कौन था? शकराज का सेनापति था, कोमा का भाई था, शकराज का दूत था, मिहिर देव का शिष्य था। तो कौन था दोस्तों? तो ये कौन था? शकराज का दूत था। देखिए स्त्री की छोटी लड़की की आयु कितनी थी? तो कितनी थी दोस्तों? तो दस ग्यारह वर्ष, चौदह पंद्रह वर्ष, बारह तेरह वर्ष या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये बारह तेरह वर्ष। देखिए शराबी किस नदी के तट पर गया था? तो किस नदी के तट पर गया था शराबी? गंगा, गंडक, गोमती या यमुना नदी के किनारे। तो किस नदी के तट पर गया था? ये गया था दोस्तों गोमती नदी के किनारे पर। देखिए ठाकुर का कुआं पाठ के आधार पर दबे पांव ठाकुर के कुएं पर कौन चढ़ी थी? तो कौन? जोखू, ठाकुर या गंगे या मानती। तो कौन चढ़ी थी दोस्तों? ये चढ़ी थी दोस्तों आप लोग को गंगे चढ़ी थी।
देखिए नीलम देश की राजकन्या किस विद्य विद्य की रचना है दोस्तों? उपन्यास, नाटक, कहानी या निबंध। तो नीलम देश की राजकन्या किस विधि की रचना है दोस्तों? तो ये है आप लोग को रचना है दोस्तों, ये न कहानी की है। परिंदे शीर्षक कहानी में किस पात्र को केंद्रीयता मिली है दोस्तों? तो मेजर गिरीश नेंगी को या मिस्टर मुखर्जी को, मी ह्यूबर्ट को या लतिका को। तो किसको मिला है दोस्तों? तो लतिका को। देखिए अतुल भवानी ने सूत कहाँ सिलवाया था? तो अतुल भवानी ने सूत कहाँ सिलवाया था दोस्तों? पठान मार्केट में, खान मार्केट में, चंदनी चांदनी मार्केट में या धर्मा मार्केट में। तो अतुल भवानी जो सूत कहाँ सिलवाया था? तो ये सिलवाया था दोस्तों ये खान मार्केट में। देखिए गजाधर बाबू किस रेलवे स्टेशन पर कार्यरत थे? तो किस रेलवे स्टेशन पर कार्यरत थे? बैरकपुर पर, रानीपुर पर, आगरा पर या दिल्ली पर। तो किस स्टेशन पर गजाधर बाबू कार्यरत थे? तो ये थे आप लोग को दोस्तों रानीपुर रेलवे स्टेशन पर कार्यरत थे। देखिए यशपाल ने लखनवी अंदाज में किस वर्ग पर व्यंग और कटाक्ष किया? तो सामंती वर्ग, व्यापारी वर्ग, कृषक वर्ग या शिक्षित वर्ग पर। तो किस पर ये व्यंग और कटाक्ष किया था दोस्तों यशपाल ने लखनवी लखनवी अंदाज में? तो ये किए थे दोस्तों, कटाक्ष मारे थे और व्यंग किए थे तो सामंती वर्ग में। देखिए दो आदमियों को खाना भी यहाँ, देखिए क्या है क्वेश्चन में कि दो आदमियों को खाना है भी या दोनों ही भूखे रहना पड़ेगा, यह कथन किसका है दोस्तों? तो मोहन राकेश का, रंजीत का, मिसपाल का या उपरोक्त में सभी का। तो ये कथन किसका है दोस्तों कि दो आदमियों को खाना है अभी या दोनों ही भूखे रहना पड़ेगा, तो ये कथन किसका है? ये कथन है दोस्तों रंजीत जी का। चल आज से तुझे शान देना सिखाऊंगा, यह कथन किसका है दोस्तों? तो शराबी का, लेखक का, लल्लू का या मधु का। तो ये किसका कथन है दोस्तों? तो ये कथन है आप लोग को शराबी का कथन है।
देखिए, ठाकुर का कुआं का पाठ में कुप्पी की धुंधली धुंधली रोशनी किस पर आ रही थी दोस्तों? तो किस पे आ रही थी? तो ठाकुर का महल, घर, जोखू की झोपड़ी या कुआं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा आप लोग को कुआं हो जाएगा। सेठ दीवान चंद्र किस प्रकार के व्यक्ति थे? तो किस प्रकार के व्यक्ति थे दोस्तों? तो शरीफ और दुनियादार थे, राजनीतिक थे, बदमाश थे या उपरोक्त में सभी। तो किस प्रकार के व्यक्ति थे सेठ दीवान चंद्र? तो ये थे आप लोग को शरीफ और दुनियादार थे। देखिए, गजाधर बाबू किस क्षेत्र में नौकरी करते थे? तो किस क्षेत्र में नौकरी करते थे? स्कूल में, तहसील में या रेलवे में या ब्लॉक में? तो गजाधर बाबू किस क्षेत्र में नौकरी करते थे? तो ये कहते थे आप लोग को दोस्तों रेलवे में नौकरी करते थे। देखिए, किस पार्क के आसपास मेला या जलसा लगा रहता था? तो किस पार्क के आसपास दोस्तों? पटियास पार्क पर, मेनू दोला पार्क पर, फिरोज पार्क पर, फिरोजपुर पार्क पर। तो कहाँ पर लगता था दोस्तों? तो ये किस पार्क के आसपास पर मेला या जलसा लगा रहता था? तो ये अमीनुद्दौला पार्क पर। बंस रायसन के डाक खाने के पास पहुंचकर मिस पाल किससे बात कर रही थी? तो किससे बात कर रही थी दोस्तों मिस पाल? वकील से, पोस्टमास्टर से, दुकानदार से या उपरोक्त में सभी। तो किससे बात कर रही थी दोस्तों? तो ये कर रही थी बात पोस्टमास्टर से। आगे देखिए, सेठ दीवानचंद सेठ दीवानचंद कहाँ के मशहूर एवं लोकप्रिय बिजनेसमैन थे? तो कहाँ के थे दोस्तों? पहाड़पुर, चांदनी बाजार, करोल बाग के या राजेंद्र नगर के थे। तो कहाँ के ये थे दोस्तों? ये बिजनेसमैन लोकप्रिय थे जो सेठ दीवानचंद्र। तो ये थे दोस्तों कहाँ के? करोल बाग के थे। देखिए, गजाधर बाबू नौकरी के कारण प्रायः कहाँ रहते थे? तो कहाँ रहते थे? रानीपुर स्टेशन में, छोटे स्टेशनों पर या चांदनी स्टेशन पर या बैरकपुर स्टेशन पर। तो गजाधर बाबू नौकरी के कारण प्रायः कहाँ पर कहाँ रहते थे? तो ये रहते थे दोस्तों छोटे स्टेशनों पर रहते थे।
देखिए पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया दोस्तों? ईसा अल्लाह खाक, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, हजारी प्रसाद द्विवेदी या रामचंद्र शुक्ल। तो पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया था दोस्तों? तो ये नामकरण किसने किया था? तो ये किया था चंद्रधर शर्मा गुलेरी। देखिए अपनी पहेलियों और मुकरियों के लिए जाने जाते हैं दोस्तों। तो कौन जाने जाते हैं दोस्तों? अमीर खुसरो, हेमचंद्र, विद्यापति, चंद्र बरदाई। तो कौन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये एक सौ अठारह क्वेश्चन का हो जाएगा अमीर खुसरो हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या? अमीर खुसरो। देखिए प्रा प्राकृत पैगलम के रचयिता कौन है दोस्तों? विद्यापति जी, वंशीधर, हेमचंद्र या स्वयं भू स्वयंभू। तो कौन है दोस्तों? तो प्राकृतिक पैंगलम के रचयिता कौन है? तो ये है दोस्तों वंशीधर है। देखिए कबीर की परलोकवास होने पर उनकी गद्दी किसने मिली? किन्हें मिली? उनकी गद्दी किन्हें मिली दोस्तों? कबीरदास को नहीं, कबीरदास नहीं, कबीरदास को, मलूकदास को, धर्मदास को या रविदास को। तो ये गद्दी किनको मिली दोस्तों? कबीर की पर लोकवास होने पर उनकी गद्दी किन्हें मिली? तो ये मिली थी गद्दी दोस्तों धर्मदास को मिली थी। देखिए नाग नाग फनी का देश किस काल की रचना है दोस्तों? तो नाग फनी का देश किस काल की रचना है दोस्तों? रीति काल, आदि काल, भक्ति काल या आधुनिक काल। तो किस काल की रचना है दोस्तों? ये है आप लोग को आधुनिक काल की रचना है। देखिए कहानी संग्रह दूसरा ताजमहल की लेखिका है दोस्तों। तो ममता कालिया, अनीता जैन, क्षमा जैन या नसीरा शर्मा। तो कौन है दोस्तों? कहानी संग्रह दूसरा ताजमहल के लेखिका कौन है? ये है आप लोग को नसीरा शर्मा है। भोला राम का जीव किस विधा की रचना है दोस्तों? तो किस विधा की रचना है दोस्तों? संस्मरण है, निबंध है, व्यंग है या रेखा चित्र है। तो क्या है दोस्तों? ये है आप लोगों को इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर? एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन का तो ये हो जाएगा आप लोग को निबंध है। स्मरण भी नहीं है, व्यंग भी, रेखाचित्र भी नहीं है, क्या है ये? निबंध है। देखिए मध्यकालीन बौद्ध का स्वरूप के लेखक हैं दोस्तों, तो कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, नामवर सिंह, राहुल सांकृत्यायन या रामचंद्र शुक्ल। तो मध्यकालीन बौद्ध का स्वरूप का लेखक कौन है दोस्तों? तो इसका लेखक है दोस्तों आप लोग को हजारी प्रसाद द्विवेदी है। देखिए मौन हरिहार में क्या अभिव्यंजित हुआ है? तो क्या अभिव्यंजित हुआ? सौंदर्य, युवक मंच, श्रृंगार या उपरोक्त में सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा आप लोग तो सौंदर्य भी, युवक मंच भी, श्रृंगार भी। तो इसका राइट आंसर उपरोक्त में सभी हो जाएगा। देखिए प्रथम रश्मि ज्योति भारत कविता किनकी है? तो ये किनकी कविता है? मैथिली शरण गुप्त की कविता है, नीरज की या पंत जी का या निराला जी का है। तो ये जो प्रथम रश्मि ज्योति भारत की कविता किनकी है दोस्तों? तो ये कविता है आप लोग को पंत जी का कविता है। देखिए पंत जी को उनके किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो कौन सी रचना है दोस्तों? युगांत, चिदम्बरम, चिदम्बरा है, काला और बूढ़ा चांद या लोकतन। तो कौन सी रचना है दोस्तों? काला और बूढ़ा चांद। इन्हीं साहित्य अकादमी, इन्हीं रचना के कारण इनको साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला था दोस्तों पंत जी को। आगे देखिए, महादेवी वर्मा का निधन तिथि बताइए। तो महादेवी वर्मा का निधन कब हुआ था दोस्तों? तो उनका निधन हुआ था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में, ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। देखिए निम्नलिखित में कौन सी कृति महादेवी वर्मा द्वारा लिखा गया? तो कौन सी कृति महादेवी वर्मा द्वारा लिखी गई दोस्तों? परिधि, निहार, दीपशिखा या ये सभी। तो महादेवी वर्मा द्वारा लिखी गई कौन सी है दोस्तों ये कृति? तो ये है आप लोग को दोस्तों ये तीनों है, परिधि भी है, निहार भी है और दीपशिखा भी है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में नंबर डी हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए, बीती विभावरी जागरी शीर्षक कविता किसकी है दोस्तों? तो बीती विभावरी जागरी शीर्षक कविता किसकी है दोस्तों? पंत जी का, निराला का, मैथिली चरण गुप्त का या प्रसाद जी का? तो ये किसकी कविता है दोस्तों? तो ये है आप लोग को प्रसाद जी की कविता। देखिए, प्रेम और मस्ती के कवियों ने कहीं कहीं नैतिक मर्यादा को भी क्या कर गए हैं? तो क्या कर गए हैं दोस्तों? अतिक्रमण कर गए हैं, अति कर कर गए हैं, पार कर गए हैं या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को ऑप्शन नंबर ए, अतिक्रमण कर गए हैं। देखिए, दिनकर जी को, दिनकर जी को आधुनिक काव्य धारा के किस कुल का कवि है दोस्तों? तो किस कुल का कवि है दोस्तों? प्रगतिवाद दोतर का है या छायावादोत्तर काल का या प्रयोगवाद दोतर या द्विवेदी कालोत्तर का? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ये ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ये आप लोग को बी हो जाएगा, छायावादोत्तर काल का। देखिए, दिनकर को किस मिला कृति का पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था दोस्तों? यहाँ क्वेश्चन में थोड़ा देखिए दोस्तों, टाइपिंग में मिस्टेक हुआ कि दिनकर जी को कौन सा एक कृति है जिसकी, जिस पर उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था दोस्तों? तो वो किस कृति के चलते उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था दोस्तों? तो सामधेनी पर, नील कुसुम पर या उर्वशी या सामधोनी पर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आप लोग को उर्वशी जो कृति है रचना किए थे उन्हीं के चलते इनको मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार दिनकर जी को। देखिए, निजता की सुरक्षा की प्रतिनिधि कवि थे दोस्तों अज्ञेय जी, जगदीश चतुर्वेदी, रामेश्वर शुक्ल अंचल या भवानी प्रसाद मिश्र। तो निजता की सुरक्षा के प्रतिनिधि कवि हैं दोस्तों, तो कौन है ये? तो ये है आप लोग को दोस्तों अज्ञेय जी है।
देखिए अज्ञेय जी के द्वारा जो तार सप्तक नामक कविता संग्रह कब प्रकाशित हुई थी दोस्तों? तो 1943 में, 1944, 1946 या 1945 को। तो ये तार सप्तक नामक कविता संग्रह प्रकाशित कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था आप लोग को 1943 ईस्वी में। अब देखिए नागार्जुन की दृष्टि में अनाज आज का अनाज नहीं है, आज का शासक गांधी का नाम बेचकर हासिल करता है दोस्तों। तो नागार्जुन की दृष्टि में आज का शासक गांधी का नाम बेचकर हासिल करता है तो सम्मान या सामान और धन, धन या वोट, तो क्या हासिल करता है दोस्तों? तो ये करता है दोस्तों हासिल वोट हासिल करता है। देखिए युग धारा तुमने कहा था अपने खेत में कविता संग्रह किन की है? तो ये कविता संग्रह किन की है दोस्तों? धर्मवीर भारती की, नागार्जुन की। तो ये किन की है दोस्तों? नागार्जुन जी की है दोस्तों ये। देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म कब हुआ था? तो उनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? 1927 ईस्वी में, 1928 में, 1929 में, 1930 ईस्वी में। तो उनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म, तो उनका जन्म हुआ था दोस्तों आप लोग को 1927 ईस्वी में उनका जन्म हुआ था दोस्तों। देखिए तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो कौन थे? नरहरिदास, कृष्णदास, श्यामदास या इनमें से कोई नहीं। तो कौन थे दोस्तों? तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो ये थे दोस्तों नरहरिदास थे। देखिए रसखान का मूल नाम क्या था? तो रसखान का मूल नाम क्या था दोस्तों? सैयद यूसुफ, सैयद मुल्ला, सैयद इकबाल या सैयद इब्राहिम। तो रसखान का मूल नाम क्या था दोस्तों? तो उनका मूल नाम था दोस्तों सैयद इब्राहिम। कौन सी कृति भूषण की है? तो कौन सी कृति भूषण की? शिवा बापनी, चित्रलेखा, अष्टभाम या साहित्य लहरी। तो कौन सी कृति भूषण जी का है? तो ये कृति आप लोग को शिवा बापनी है।
देखिए, किस भाषा को काव्य गौरव प्रदान करने में विद्यापति को अतुलनीय योगदान रहा है? तो हिंदी भाषा का, देसी भाषा, मैथिली भाषा या संस्कृत भाषा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देसी भाषा। देखिए, इनमें से कौन सी कृतियाँ कबीरदास की है? तो कौन सी कृतियाँ कबीरदास की है? रेमनी, साखी, बीजक या ये सभी। तो कौन सी है दोस्तों? इनमें से कौन सी कृतियाँ कबीरदास की है? ये है आप लोग को रेमनी भी है, साखी भी है और बीजक भी है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए गोपियों को कोसती थी, कोसती है दोस्तों। तो गोपियों को कौन कोसती? हरे भरे मधुवन को, आकाश को और भी दोनों को या इनमें से कोई नहीं। तो गोपियों को कोसती थी दोस्तों, तो कौन कोसती थी? तो ये कोसती थी आप लोग को हरे भरे मधुवन को और आकाश को। और तो इसका राइट आंसर देखिए, देखिए इसमें गोपियों को कौन कोसती? तो हरे भरे मधुवन को, ये तो गलत हो जाएगा। गोपियों की ये सभी लोग नहीं कोसता था, आकाश को भी नहीं और ये, ये और भी दोनों को नहीं। तो इसका राइट आंसर रॉन्ग हो जाएगा आप लोगों का, इनमें से कोई नहीं। गोपियों कोसती, दूसरे को कोसती थी दोस्तों। देखिए तुलसी का जन्म कहाँ हुआ था? तो तुलसी का जन्म कहाँ हुआ था? सोनपुरा गांव में, बलिहारी गांव में, छतरपुर गांव में, राज राजापुर गांव में। तो तुलसी का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो उनका जन्म हुआ था दोस्तों ये राजापुर गांव में। देखिए क्या कि जिस कवि में कल्पना की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाहार शक्ति जितनी अधिक होगी उतनी ही वह मुक्त मुक्तक की रचना में सफल होगा। यह सक्षम बिहारी में पूर्ण रूप से वेतन वर्तमान है, वेतन नहीं वर्तमान था। यह किसका कथन है? तो ये किसका कथन है दोस्तों? तो ये, तो ये रामचंद्र आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, डॉक्टर नागेंद्र का या बेचन शर्मा उग्र का। तो ये कथन किसका है दोस्तों? ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। देखिए भूषण के कवित रचना में शत्रुओं के सर को कलेयू किस किसे दिया जाता है? तो किसे दिया जाता है दोस्तों? सूर्य को, इंद्रदेव को, काली माँ को या शिव को। तो किसे देता है दोस्तों, किसे दिया जाता है दोस्तों? तो ये दिया जाता है काली माँ को।
देखिए, हरि राजनीति पढ़ी आए जाही सताए पद में किस शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ? तो इस पद में किस शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है दोस्तों? तो व्यंजना का, अभिधा का, लक्षणा का या इनमें से कोई नहीं। तो किस शब्द का शक्ति का, किस शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है? तो इसमें हुआ है व्यंजना का प्रयोग हुआ है। देखिए, नौ भक्त भक्त माला के रचयिता कवि कौन है दोस्तों? तो नाभादास है, राधाचरण गोस्वामी है, प्रेमधन है या भारतेंदु है। तो कौन है दोस्तों? नौ भक्त माला के रचयिता कवि कौन है? तो ये है आप लोग को रामचंद्र, राम नहीं, रामचंद्र नहीं है, यहाँ क्या है? राधाचरण गोस्वामी है। क्या है दोस्तों? राधाचरण गोस्वामी। देखिए, भारतेंदु जी के पत्नी का क्या नाम था? तो भारतेंदु जी के पत्नी का क्या नाम था? चुन्नी देवी, भारती देवी, मुन्नी देवी या सुरभि देवी। तो उनके पत्नी का क्या नाम था तो दोस्तों? भारतेंदु जी का, तो उनके पत्नी का नाम था मुन्नी देवी। आगे देखिए, साकेत में कितने सर्ग थे? तो बारह नहीं, बारह नहीं, सत्रह, सत्रह, बारह, चौदह या सोलह। तो साकेत में कितने सर्ग थे? तो साकेत में सर्ग कितने थे दोस्तों? तो इसमें आप लोगों को पता होगा कितने सर्ग थे। तो इसमें बारह सर्ग थे। कितने थे? बारह। तो इसका right answer option number B हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए मैथिली शरण गुप्त को मंगल प्रसाद पुरस्कार कब मिला? तो कब मिला था दोस्तों? मैथिली शरण गुप्त को मंगल प्रसाद पुरस्कार कब मिला था? उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ छप्पन में। तो उनको कब मिला था दोस्तों? तो उनको मिला था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। देखिए, रहस्यवाद से संबंध रखने वाली निराला जी की रचनाएं किस रंग रूप लेकर चलती थी? तो साहित्यिकता नहीं, क्या है दोस्तों? साहित्यिकता, आध्यात्मिकता, सामाजिकता या राजनी राजनीतिकता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को आध्यात्मिकता हो जाएगा।
देखिए, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना को कौन सी रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों? बांस की पुत्र पुत्र, यहाँ बांस के पुत्र नहीं होगा, यहाँ बांस के पुल होगा, बांस के पुल होगा। और काठ की घंटियाँ, खूंटियों पर टंगे लोग या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा आप लोग को खूंटियों पर टंगे लोग। देखिए, धूमिल नागार्जुन की नागार्जुन की तरह कैसे कवि थे? तो धूमिल जी नागार्जुन की किस तरह के कवि थे दोस्तों? तो लोक धर्मी थे, साहित्य धर्मा थे, दायित्व बोध धर्मी थे या राजनीतिक धर्मी थे। तो कैसे कवि थे दोस्तों? तो ये थे लोक धर्मी। देखिए, विद्युत में डिप्लोमा नौकरी की करके धूमिल ने कौन सी वेल्डर के इलेक्ट्रिशियन की नौकरी किए थे या अनुदेशक की या इनमें से कोई नहीं। तो किसकी नौकरी किए थे दोस्तों धूमिल जी? तो ये विद्युत, जो विद्युत में डिप्लोमा की नौकरी किए थे और वो करके धूमिल क्या बने थे दोस्तों? वेल्डर बने थे या इलेक्ट्रिशियन बने थे या अनुदेशक बने थे या इनमें से कोई नहीं। तो क्या बने थे दोस्तों? तो धूमिल जी, तो ये धूमिल जी बने थे आप लोग को अनुदेशक बने थे। क्या बने थे? अनुदेशक। मुंशी प्रेमचंद ने कुल कितने उपन्यास लिखे थे? तो मुंशी प्रेमचंद जी ने कुल कितने उपन्यास लिखे थे? बारह, सोलह, अठारह, बीस। तो मुंशी प्रेमचंद जी ने कुल कितने उपन्यास लिखे थे? तो ये लिखे थे आप लोग को अठारह उपन्यास लिखे थे। देखिए, कमला अत्यंत सात्विक भाव से किनको प्रेम करती थी? तो किनको प्रेम करती थी? डॉक्टर प्रशांत को, सहदेव मिश्र को, कालचरण को, बालदेव को। तो कमला अत्यंत सात्विक भाषा, सात्विक भाव से किनको प्रेम करती थी? तो ये करती थी दोस्तों डॉक्टर प्रशांत को करती थी। वेद जी को कितने नुस्खे खास तौर पर, खास तौर से आते थे? खास तौर से आते थे चार, तीन, दो या एक। वेद जी को, वेद जी को कितने नुस्खे खास तौर से आते थे? तो ये आते थे दोस्तों दो।
देखिए, मुंशी प्रेमचंद का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो उनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? तो ये अठारह सौ अठारह सौ अस्सी ईस्वी में उनका जन्म हुआ था। देखिए, मठ से लौटने के बाद बालदेव की किसकी तबीयत खराब हुई थी? सुनता है तो खिलावन सिंह का, सकलदेव का, महंत बाबू का, चोलसी बाबा का। तो किसका तबीयत खराब होता है दोस्तों? तो ये होता है दोस्तों खिलावन सिंह का तबीयत खराब हो जाता है। देखिए, राग दरबारी उपन्यास में किसे बीच के खिंचातान को दिखाया गया है? तो किसके बीच का खिंचावतान का दिखाया गया है दोस्तों? आदर्शवाद या यथार्थवाद का, जातिवाद या धार्मिकता का, आदर्शवाद या विज्ञान का। तो किसका खिंचाव तनाव दिखा, दिखाया गया है दोस्तों? तो राग दरबारी में ये दिखाया गया है दोस्तों आप लोग को आदर्शवाद और यथार्थवाद का। देखिए, फौजदार का क्या नाम था? तो फौजदार का क्या नाम था दोस्तों? अविनाश था, आकाश था, सत्यनाश था, इंद्रजीत था। तो फौजदार का क्या नाम था दोस्तों? तो फौजदार का नाम था सत्यनाश था। देखिए, ध्रुव स्वामिनी नाटक किसके कथन से प्रारंभ होता है? तो किसके कथन से प्रारंभ होता है? कोमा से, खड़गधारणी के, ध्रुव स्वामिनी के या चंद्रगुप्त के? तो ध्रुव स्वामिनी नाटक किसके कथन से प्रारंभ होता है दोस्तों? तो ये होता है दोस्तों आप लोग को ध्रुव स्वामिनी से। देखिए, बिन्नी किसके डर से नौकरी नहीं करती थी? तो किसके डर से? पिता से, भाई के, माता के से या पति से। तो किसके डर से नौकरी नहीं करती थी? पिता से, भाई से या माता या पति के डर से। तो किसके डर से नहीं करती थी दोस्तों नौकरी बिन्नी? तो ये करती थी किसके डर से? तो ये आप लोग को पति के डर से नहीं करती थी। देखिए, भारत दुर्दशा नाटक के प्रथम अंक में कौन गाता है? तो कौन गाता है दोस्तों? गायक, साधु, नट या योगी। तो कौन गाता है? तो गाता है योगी गाता है। प्रसाद का समस्या मूलक नाटक है दोस्तों। तो ध्रुव स्वामिनी, विजया, कामना या सज्जन। तो प्रसाद का समस्या मूलक नाटक क्या है दोस्तों? नाटक कौन है? तो ये है आप लोग को ध्रुव स्वामिनी।
कौन सा पात्र आधे अधूरे का नहीं है? तो कौन सा पात्र नहीं है दोस्तों? इसमें अशोक है, कालिदास है, सावित्री या महेंद्र। तो कौन सा पात्र आधे अधूरे नाटक का नहीं है दोस्तों? तो इसमें आप लोग को कौन सा है? तो ये कालिदास नहीं है, जबकि अशोक भी है, सावित्री और महेंद्र, ये सभी आधे अधूरे नाटक के पात्र हैं। देखिए मिस वुड किस स्कूल की प्रिंसिपल थे? तो किस स्कूल की प्रिंसिपल थी दोस्तों? ये थी आप लोगों को कॉन्वेंट हाई स्कूल कुमायूं की प्रिंसिपल थी। देखिए कमलेश्वर कहानी की सफलता की कसौटी किसने किसे मानते हैं? तो कमलेश्वर कहानी की सफलता की कसौटी किसे मानते हैं दोस्तों? तो भव तेज कत्ता का, सार्थकता का, कल्पनाशीलता का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सार्थक, सार्थक क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सार्थकता का। तो चलिए दोस्तों आज के लिए हमने यहीं तक समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे पे। तो चलिए I hope आप लोग को लेडी सुपरवाइजर का तैयारी अच्छे से चल रहा होगा दोस्तों, और अपना लेडी सुपरवाइजर का तैयारी जोर शोर से करते रहिए दोस्तों। तो चलिए thank you दोस्तों।